तो ओपिनियन पोल में उत्तराखंड में कांटे की टक्कर नजर आ रही है। उत्तराखंड में बीजेपी और कांग्रेस के बीच कड़ा मुकाबला चल रहा है। इस बारे में हमने बात की पूर्व मुख्यमंत्री निशंक से। निशंक का दावा है कि काम के आधार पर वोट बीजेपी को ही मिलेगा।
कई बार सर्वे ठीक भी निकलता है और कई बार सर्वे के विपरीत भी रिजल्ट आते हैं। हम ये आशा कर रहे हैं कि हम बहुत बेहतर हैं, बहुत अच्छे हैं और क्योंकि हम पाँच वर्ष के काम पर लोगों के बीच गए हैं, हमने केवल घोषणाएँ नहीं की हैं, हमने केवल लोगों से वादे नहीं किए, हमने लोगों को जो कहा वो हमने किया और इसलिए लोगों का हम पर भरोसा है। हम कह सकते हैं कि हमको अपार समर्थन मिल रहा है और हम भारी बहुमत से जीतेंगे।
इस बार जो है एक आ, सवाल आता है आप लोग से भी विपक्ष भी बहुत बार पूछ रहा है उस पर ये मुद्दा भी बना रहे हैं कि मुख्यमंत्री बदल दिए तीन तीन मुख्यमंत्री इसको एक मुद्दा बनाया जा रहा है। तो कहीं मानते हैं आप कि ये जो है ये जो मुद्दा कहीं आपके लिए भारी ना पड़ जाए?
हमारा विजन है, हमारा विचार है और इस कुर्सी पर ए बैठे, बी बैठे, सी बैठे, उस विचार को, उस दृष्टि को, आ, उस विजन को, उसको मिशन में तब्दील करना होता है, तो उसका कोई फर्क कहाँ पड़ता है। अभी देखा आपने कोई विकास का काम रुका? हम लोगों ने जो विकास के काम किए हजारों हजारों करोड़ के, वो क्यों रुकेगा? क्योंकि विजन है हमारा विकास के काम करने का, तो इसलिए उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं।
ABP news आपको रखे आगे।